आज की इस video में हम देखने वाले हैं क्लास ट्वेल्थ की Political Science यानी कि राजनीतिक विज्ञान। Chapter हमारा है पहला, शीतयुद्ध का दौर, और इसका वीडियो भी ये पहला है यानी कि Part 1 है, Cold war era and Non aligned movement. तो देखते हैं इसके अंदर क्या क्या टॉपिक हमें पढ़ने हैं। सबसे पहला बेसिक टॉपिक हम लेकर चलेंगे, क्योंकि chapter का टाइटल ही आपको शीतयुद्ध मिलता है, तो सबसे पहले हम शीतयुद्ध का ही मतलब समझ लेते हैं कि आखिर ये शीतयुद्ध क्या है। तो देखिए बेसिक बेसिक आपको इस video में बताऊंगा, आगे का सारा जो मेन पोर्शन है वो वीडियो 2, वीडियो 3, वीडियो 4 में आपको पूरा chapter कंप्लीट हो जाएगा। तो शीतयुद्ध को समझिए। देखिए शीतयुद्ध जो होता है, शीतयुद्ध कोई युद्ध नहीं है, बल्कि ये क्या है, ये युद्ध नहीं है बिल्कुल कोई भी, ये केवल और केवल युद्ध की संभावना है। यानी यहाँ पे युद्ध की क्या होती है, संभावना रहती है, कोई भी युद्ध नहीं होता है। तो इसको थोड़ा सा समझते हैं और आगे आते हैं, फिर समझेंगे क्या क्या हुआ इसके दौरान। तो शीतयुद्ध कोई वास्तविक युद्ध नहीं है, बल्कि इसमें केवल युद्ध की संभावनाएं बनी रहती हैं। इसमें क्या होता है बच्चे कि संघर्ष और तनाव की स्थिति रहती है और हमेशा युद्ध का डर लगा रहता है, हमेशा हमले की आशंका रहती है, लेकिन रियल में देखें तो कोई भी खून खराबे वाला युद्ध नहीं होता। तो यहाँ पे इतने में हमें क्या समझ में आया कि शीतयुद्ध कोई युद्ध नहीं बल्कि एक हालात, एक सिचुएशन है। शीतयुद्ध में कोई भी युद्ध नहीं होता, लेकिन युद्ध की पूरी संभावना होती है। यहाँ पे कोई खून खराबे वाला लड़ाई झगड़ा नहीं हो रहा है, लेकिन संघर्ष और तनाव वाली स्थिति हमेशा बनी हुई है, हमेशा यहाँ पे डर बना रहता है और ऐसा लगता है कि भाई हमला कभी भी हो सकता है, पर रियलिटी में देखें तो कोई हमला नहीं होता। इस पूरी घटना को या पूरी सिचुएशन को हम शीतयुद्ध कह सकते हैं। ऐसा हुआ था, ऐसा हमारे विश्व में हुआ था। अब बात करेंगे ऐसा कब हुआ था और किसके साथ हुआ था, ठीक है। तो इसे देखिए, ऐसा हुआ था दो ग्रुप्स के बीच, दो महाशक्तियों के बीच, सॉरी, एक USA हो जाएगा और दूसरा USSR हो जाएगा। यानी एक महाशक्ति america हो गया और दूसरी महाशक्ति कौन सी हो गई, soviyat sangh हो गई। इनके बीच में बिल्कुल सेम यही वाली सिचुएशन हो गई थी जो आपने यहाँ पे पढ़ा है। आखिर ये सिचुएशन कब हुई थी, ऐसा कब हुआ था, तो हम बात करेंगे लगभग लगभग 1945 से लेकर और लगभग लगभग 1991 के आसपास तक ये ऐसे हालात रहे इन दोनों के बीच में, बिल्कुल ऐसे हालात। और ऐसा लग रहा था कि america और soviyat sangh के बीच में युद्ध हो जाएगा और युद्ध की पूरी संभावना थी। दोनों डरे रहते थे एक दूसरे से, कहीं america को लगता था कहीं soviyat sangh हमला ना कर दे, soviyat sangh सोचता था कहीं america हमला ना कर दे। डर, भय, संघर्ष, तनाव जो भी था सब कुछ इनके बीच रहता था। और लगभग लगभग 45 वर्षों की बात करें तो ऐसे हालात में रहे हैं ये दोनों, ठीक है। और दुनिया भी इनके बीच में मतलब डरी डरी रही है, कहीं दोनों महाशक्तियाँ थी, कहीं इन दोनों महाशक्तियों में युद्ध ना हो जाए। अगर युद्ध हो जाता तो वो इन दोनों के लिए खतरनाक नहीं बल्कि पूरे विश्व के लिए खतरनाक होता। और अच्छा हुआ कि doosra vishwyudh के बाद कोई तीसरा ऐसा भयानक विश्व युद्ध हुआ नहीं, ठीक है। तो ये जो USA और USSR की कहानी है, इसी को हम पूरे chapter में पढ़ते हुए चलेंगे। तो शीतयुद्ध आपको समझ में आ गया, शीतयुद्ध क्या है आप यहाँ पे बता दोगे कि शीतयुद्ध एक आ, कोई युद्ध नहीं है, बल्कि ये युद्ध की एक संभावना मात्र है। यहाँ पे संघर्ष, डर, तनाव और ये हमले की आशंका बनी रहती है, पर वास्तव में कोई भी युद्ध होता नहीं है। ऐसी घटना को शीत युद्ध कह सकते हैं। और ऐसा कब हुआ था? ऐसा हुआ था 1945 से लेकर उन्नीस सौ इक्यानवे तक, लगभग लगभग पैंतालीस साल आप कह सकते हैं। और किसके बीच हुआ था तो आप कह सकते हो कि ये एक तरफ america था, दूसरी तरफ soviyat sangh था। बिल्कुल सिंपल है, ठीक है। आगे समझते हैं। दूसरे विश्व युद्ध की समाप्ति के बाद और soviyat sangh के विघटन तक america और soviyat sangh के बीच की जो तनावपूर्ण स्थिति है उसको शीत युद्ध की संज्ञा दी गई, यानी उसको शीत युद्ध का नाम दिया गया। doosra vishwyudh कब हुआ? 1945 में समाप्त हो गया था, ठीक है। समाप्ति की बात कर रहे हैं यहाँ पे हम, पूरी उन्नीस सौ उनतालीस से पैंतालीस नहीं लिखना, 1945 से। और soviyat sangh का विघटन कब हुआ था तो आपको सीधा लिखना उन्नीस सौ इक्यानवे, ठीक है। तो इस दौरान जो हालात थे उस हालात को क्या संज्ञा दी गई, क्या नाम दिया गया? शीत युद्ध का नाम दिया गया। अब यहाँ पे याद रखना कि soviyat sangh का विघटन जो है उन्नीस सौ इक्यानवे आप पढ़ते हो, पर इसकी विघटन की बात करें तो विघटन उन्नीस सौ इक्यानवे में हुआ था, पर विघटन की शुरुआत उन्नीस सौ नवासी में ही देखने को मिल गई थी। नवासी से ही हालात हो गए थे और धीरे धीरे बर्लिन की दीवार वगैरह गिरने वाली की पूरी कहानी आप Chapter 2 में पढ़ोगे, वो सब हुआ था। और फाइनली उन्नीस सौ इक्यानवे में क्या हुआ, इस soviyat sangh का अंत हो गया, यानी कि USSR का अंत हो गया। तो ये पूरी घटना आपको बिल्कुल याद रखनी है। अब चलते हैं अपने टॉपिक पे कि जब ये हालात ऐसे चल रहे थे दुनिया में, यानी जब दुनिया में ये माहौल चल रहा था USA और USA वर्सेस USSR, यानी america वर्सेस soviyat sangh के बीच में, तो उस समय में क्या-क्या चीज़ें थी। तो देखिए उस समय में दोनों महाशक्तियों में, यानी एक तरफ america दूसरी तरफ soviyat sangh, दोनों महाशक्तियों में, दोनों में अधिक ताकतवर बनने की मतलब होड़ लगी हुई थी। दोनों ही महाशक्तियां सुपर पावर कह रहा हूं मैं दोनों को, क्योंकि बहुत ताकतवर थे, लेकिन इनमें आगे निकलने की होड़ थी। america चाहता था कि दुनिया में एकमात्र वही महाशक्ति रहे, तो सेम soviyat sangh भी यही चाहता था कि दुनिया में एकमात्र महाशक्ति soviyat sangh रहे। दोनों चाहते थे कि बस वही रहे, दूसरा ना रहे। यानी america soviyat sangh को नहीं रखना चाह रहा था कि ये किसी भी मतलब दुनिया में इसका नामो निशान मिट जाए, soviyat sangh america के बारे में ऐसा चाह रहा था। तो ये था इनके बीच में महाशक्ति बनने की होड़, आगे निकलने की होड़। दूसरा था हथियारों की होड़। अब मैंने अभी बताया आपको कि इनके बीच में संघर्ष की स्थिति, डर की स्थिति, तनाव की स्थिति थी। ऐसे में ये डरे रहते थे कि कहीं एक दूसरे पे हमला ना हो जाए, दूसरी महाशक्ति हमला ना कर दे। ऐसे डर में इन्होंने डर के कारण क्या किया, हथियार बढ़ाते गए, हमेशा हथियार इकट्ठे करते गए, हथियार बढ़ाते गए। इधर america लगा हुआ है हथियार बढ़ाने में, दूसरी तरफ soviyat sangh अपने हथियारों को बढ़ा रहा, बढ़ा रहा है, और ये हथियारों की होड़ बढ़ती गई। ठीक है, दोनों ही बहुत ताकतवर थे, दोनों के बीच में हथियारों की होड़ चलती गई, हथियार की संख्या बढ़ाते गए। इसीलिए एक तरह से ये देखा जाए इनके बीच में कोई युद्ध नहीं हो पाया, क्योंकि दोनों ताकतवर भी थे। तीसरा देखो प्रतिस्पर्धा, कंपटीशन बहुत ज़्यादा थी इनके बीच में, हमेशा मतलब एक दूसरे से आगे निकलने की होड़, चाहे वो आ, सैन्य रूप में हो या फिर किसी दूसरे वर्चस्व मतलब अपना बनाने की कोशिश में लगे हुए थे। विचारों की लड़ाई थी इनके बीच में। ये पॉइंट देखो, अभी सारे पॉइंट आप याद कर लोगे, पर हम एक पॉइंट को छोड़ देते हैं कई बार, तो ये पॉइंट कभी भी भूल कर भी नहीं छोड़ना है, विचारों की लड़ाई। अब विचारों की लड़ाई से मेरा क्या मतलब है, एक तरफ मैं रख देता हूँ america को, दूसरी तरफ मैं रख देता हूँ soviyat sangh को। america कहता था कि भाई जो उसका आर्थिक मॉडल है, पूंजीवादी जो व्यवस्था है, वो दुनिया में सबसे बेहतर मानता था america उसको। तो दूसरी तरफ जो soviyat sangh था वो अपनी समाजवादी साम्यवादी जो व्यवस्था थी उसको बेहतर बताता था, ठीक है। तो ये जो विचारधाराओं वाली लड़ाई थी इन दोनों के बीच में, ठीक है, विचारधाराओं में मतभेद जो था, ये भी एक महत्वपूर्ण कारण शीतयुद्ध के उसमें जोड़ा जाता है। तो इस पॉइंट को आप कभी भी इग्नोर मत करना, इसे हमेशा ध्यान में रखना है आपको। अगला है वर्चस्व बनाने की होड़, दुनिया में अपना वर्चस्व बनाना, दुनिया को अपने मतलब कब्जे में रखना या फिर दुनिया में अप, अपनी पहुंच बना के रखना, अपना प्रभाव बना के रखना, ये वर्चस्व बनाने की होड़ बहुत ज़्यादा थी america और soviyat sangh के बीच में। तो ये जो पॉइंट है ना बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको बिल्कुल दिमाग में रखने हैं, ठीक है। बिल्कुल शॉर्ट में मैंने लिखे हैं, इसको आप बिल्कुल दिमाग में बिठा लें, आप इसको नोट डाउन भी कर सकते हैं। बाकी आपको नोट्स भी अवेलेबल करवा दिए जाएंगे, डिस्क्रिप्शन आप चेक कर लो, लिंक आपको वहाँ पर अवेलेबल हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए pahla vishwyudh. अब यहाँ पे जो दो वर्ल्ड वॉर की बात करते हैं हम, वर्ल्ड वॉर जो पढ़ते हैं, world war one and world war two, इसमें से वर्ल्ड वॉर वन की केवल आपको डेट याद रखनी है, pahla vishwyudh 1914 से 1918। इसके अलावा आपको यहाँ पे कुछ भी नहीं समझना। लेकिन जो second world war है, यहाँ से आपके शॉर्ट क्वेश्चन बनते हैं और क्वेश्चन घुमा फिरा के भी आपसे पूछे जाते हैं। तो pahla vishwyudh आपको याद हो जाएगा 1914 से 18। चलते हैं हम दूसरे विश्व युद्ध पे, क्योंकि यहाँ से आपके दो तीन तरह के क्वेश्चन बन सकते हैं। तो देखिए क्या है, सबसे पहले ये पूछा जाएगा कि ये जो doosra vishwyudh है यानी जो second world war था, ये कब हुआ था? तो आप बोलोगे उन्नीस सौ उनतालीस से लेकर थर्टी नाइन से लेकर 1945 यानी कि उन्नीस सौ नाइनटीन फोर्टी फाइव तक, ये जो समय था इसमें doosra vishwyudh हुआ था। ये आपको बिल्कुल याद रखना है। इसके बाद ये भी पूछा जा सकता है कि ये किन किन के बीच हुआ था, ठीक है। तो दो ग्रुप आप कह सकते हो, एक तरफ है मित्र राष्ट्र और वर्सेस धुरी राष्ट्र, यानी कि मित्र राष्ट्र और धुरी राष्ट्र के बीच में ये हुआ था। मित्र राष्ट्र जो था ये, इसमें ये देश शामिल थे, ठीक है। ये चारों देश अब आपको बिल्कुल नाम याद रखना है। एक तरफ america, फ्रांस, ब्रिटेन, soviyat sangh थे, तो इसके अपोजिट दूसरी तरफ आप आओगे तो जर्मनी, जापान, इटली थे, ठीक है। तो अब आपके लिए यहाँ पे ये दो तीन तरह के क्वेश्चन हो गए। अब यहाँ पे मुझे याद आ रहा है शॉर्ट क्वेश्चन में आपसे ये पूछा जा सकता है, और इस टाइम पे आपके वन मार्क्स के क्वेश्चन का वेटेज जो है वो बढ़ाया जाएगा, तो उसमें आपसे बिल्कुल ऐसे क्वेश्चन पूछ लेंगे कि बताइए निम्नलिखित में से कौन सा मित्र राष्ट्र में शामिल नहीं था, और उसमें आपको नाम दे देंगे इन देशों के और आपको ये याद रखने पड़ेंगे, ठीक है। तो आपको नाम बिल्कुल ये देशों के याद रख लेने एकदम।
यहाँ पे अब एक पॉइंट बहुत अच्छा आता है इंपॉर्टेंट, ये आप समझिए, इमरजेंस ऑफ टू पावर। और इमरजेंस ऑफ टू पावर यानी कि दो महाशक्तियों के उद्भव से पहले एक पॉइंट आपको फिर से वापस ध्यान रखना है। अभी हमने ये देखा कि मित्र राष्ट्र और धुरी राष्ट्र, ठीक है, यहाँ पे हमने एक चीज़ पे आपने गौर किया इस पे कि america और soviyat sangh जो कि कभी एक उन्नीस सौ पैंतालीस के बाद एक दूसरे के दुश्मन समझ लो आप, USA और USSR, इतना इनके बीच में चला, यहाँ पे ये एक ही ग्रुप के अंदर है। क्या आपने कभी इस बारे में सोचा? अगर आपने सोचा है तो इसे समझिए कि ये जो हालात थे ये दूसरे विश्व युद्ध के बाद बिल्कुल पलट गए। अभी जहां ये एक ग्रुप में शामिल थे america और soviyat sangh, बाद में यही महाशक्ति बनने की होड़ में आगे निकल गए, ठीक है। यही होड़ जो थी इनके बीच में निकलने की, यही आपको यहाँ पे लिखनी है इमरजेंस ऑफ टू पावर में, यानी दो महाशक्तियों का उद्भव। तो आप ये कहोगे कि 1945 के बाद, या फिर आप ऐसा भी कह सकते हो कि दूसरे विश्व युद्ध की समाप्ति के बाद दोनों महाशक्तियां, ठीक है, दुनिया में दो महाशक्तियां बनी, america और, और soviyat sangh दो महाशक्ति बन के उभरे, ठीक है, दोनों ही क्या बने बन के उभरे, महाशक्ति। और इनके बीच में फिर शुरू हो गया ऐसा माहौल जिसको हम शीतयुद्ध के नाम से जानते हैं, ठीक है। दोनों के बीच में कंपटीशन शुरू हो गया, हथियारों की होड़ शुरू हो गई, ठीक है, दोनों के बीच में आ, आगे बढ़ने की होड़ शुरू हो गई, ताकतवर बनने की होड़ शुरू हो गई, एक दूसरे से मतलब डर बैठ गया कहीं हमला ना हो जाए, ये सब चलता रहा आगे की कहानी में। तो दो महाशक्तियों का उद्भव में आपको दो महाशक्ति कौन सी लिखनी है, america और soviyat sangh. कब हुआ था ऐसा? 1945 के बाद, या फिर आप कह सकते हो doosra vishwyudh खत्म होने के बाद, ठीक है। तो ये आपको यहाँ पे याद रखना है। चलते हैं अगले टॉपिक पे, दो ध्रुवीय विश्व। दो ध्रुवीय विश्व का मतलब है कि दुनिया जो थी दो ध्रुवों में बट गई, दो गुटों में बट गई। गुट आप कहोगे तो ज़्यादा बेटर लगेगा। वो दो गुट कौन से थे? एक तरफ america वाला गुट, दूसरी तरफ soviyat sangh वाला गुट। इन्होंने क्या करा, विश्व को दो हिस्सों में बांट लिया, ठीक है। america वाला जो था इसको हम पश्चिमी कह सकते हैं, पश्चिमी खेमा कह सकते हैं, या फिर वेस्टर्न ग्रुप कह सकते हैं। दूसरी तरफ, ठीक है, ब्लॉक कह सकते हैं, वेस्टर्न ब्लॉक। और दूसरी तरफ अगर आप soviyat sangh की तरफ आओगे तो इसको हम कह सकते हैं पूर्वी खेमा, ठीक है। तो ये कैसे बट गई दुनिया, कैसे दो हिस्सों में बटी, कैसे बांटी गई, क्यों ऐसा हो गया, इसको हम यहाँ पे देखेंगे। ये Bipolarity के अंदर आता है, दो ध्रुवीय विश्व में। तो चलिए इसको हम मैप में समझेंगे। मैं आपको डायरेक्ट नहीं बताऊंगा, पहले मैं आपको मैप में दिखाऊंगा, उसके बाद हम टॉपिक को देखेंगे तो बहुत आसान हो जाएगा। ये आपके सामने विश्व का मानचित्र है, इसको ध्यान से देख लीजिए। आपको बस इसमें इतना ही पता करना है कि america इसमें कहाँ पे होना चाहिए और soviyat sangh इस पे कहाँ पे होना चाहिए, ठीक है। अब आप थोड़ा सा इधर आ जाओ तो अब आपको पता लग जाएगा कि भाई इधर वाले हिस्से में कहीं आपको america होना चाहिए, इधर वाले हिस्से में कहीं आपका USSR होना चाहिए, ठीक है। और दुनिया जो है दो हिस्सों में बांट ली गई है। तो अब देखते हैं, जब दुनिया को दो हिस्सों में बांटा गया तो ये बंटवारा जो हुआ था ये हुआ था जर्मनी। जर्मनी में जो बर्लिन है उसकी जो राजधानी थी, जर्मनी में बर्लिन, बर्लिन में एक दीवार खड़ी कर दी गई और उसी दीवार का नाम है बर्लिन की दीवार। वहीं से दुनिया जो थी दो खेमों में या दो हिस्सों में बटी हुई नजर आएगी आपको। एक तरफ हो जाएगा ये येलो वाला जो है ये america की तरफ आपको दिख रहा है, और ये जो रेड वाला आपको दिख रहा है ये soviyat sangh वाला, यानी एक तरफ USA दूसरी तरफ USSR. इस तरीके से कुछ बंटवारा आपको यहाँ पे नजर आएगा, ठीक है। तो अब चलते हैं हम इसको समझते हैं थोड़ा सा और गहराई से। तो देखिए यहाँ पे आपको ये समझना है कि एक महाद्वीप है जिसका नाम है यूरोप। यूरोप महाद्वीप में एक देश है जिसका नाम है जर्मनी। जर्मनी में एक जगह है, स्थान है जिसका नाम है बर्लिन। बर्लिन में एक दीवार खड़ी की गई, ये आप देख सकते हो। मान लो कि ये पूरा का पूरा जर्मनी है, ये जो येलो आपको दिख रहा है ये जर्मनी है। इसके बीच में मैंने ब्लैक कलर से ये जो आपको लाइन खींची हुई है ये समझ लो एक दीवार है जिसको मैंने क्या नाम दिया, बर्लिन की दीवार, ठीक है। मैं इसको बर्लिन की दीवार कह रहा हूँ क्योंकि ये बर्लिन में है। अब यहाँ पे क्या हुआ कि यहाँ से दुनिया दो हिस्सों में बट गई है। इधर जो है पूर्वी जर्मनी, यानी ये पूरा का पूरा खेमा soviyat sangh वाला हो गया। दूसरी तरफ आप देख रहे हो USA वाला खेमा, अभी जो हम मैप में पढ़ते आ रहे हैं ये हो गया। इस तरीके से दुनिया को दो हिस्सों में बांटा गया। तो ये आपको यहाँ पे समझ में आना चाहिए, ठीक है। अब जो भी हमने मैप के अंदर देखा है अभी तक, जितना आपने मैप में समझा है सारा का सारा मैंने आपके सामने लिख दिया है। अब आप इसको फोकस करो इस पर और समझो। देखो, दोनों महाशक्तियों ने विश्व के अलग-अलग हिस्सों पर अपना प्रभाव बढ़ाना शुरू कर दिया, यह हमने देखा था। यहीं से दो ध्रुवीयता की शुरुआत हो चुकी है, बिल्कुल सही। दुनिया जो है दो गुटों में बांटी गई है, बिल्कुल सही, अभी हम मैप में देख के आए हैं। बंटवारा जो था यूरोप महाद्वीप में शुरू हुआ था, ठीक है, बिल्कुल। अभी हमने यूरोप महाद्वीप में जर्मनी नामक देश के बारे में पढ़ा, जर्मनी में बर्लिन की दीवार खड़ी की गई थी, ठीक है, ये भी हमने पढ़ा। और दुनिया जो थी दो खेमों में बट गई, बिल्कुल हमने पढ़ा कि पूर्वी खेमा और पश्चिमी खेमा बन गया था। फिर पूर्वी खेमा में क्या है, soviyat sangh USSR आ जाएगा, पश्चिमी खेमा जो है वो क्या है, america वाला हो जाएगा। ये सब कुछ हम पढ़ चुके हैं और सॉरी मैप में देख चुके हैं, और अब हमने इसको टाइप कर दिया आपके सामने। अब आपको यहाँ पे बहुत अच्छे से बिल्कुल दिमाग में आपके बस गया होगा, दोबारा देख लो एक बार। पूर्वी खेमा soviyat sangh, पश्चिमी खेमा america. अब मैप में देखो आप america का खेमा कौन सा है और इधर देखो आपका USSR का खेमा कौन सा है। ये मैंने एक जस्ट बिल्कुल मतलब आप ये समझो कि आपकी समझ बनाने के लिए लिखा है, ठीक है। इस तरीके का मैप दिया है, हालांकि इस तरीके का मैप मुझे दिखाना नहीं चाहिए, ठीक है। मैं केवल आपको आपके दिमाग में बिल्कुल बिठा देने के लिए आपको इस तरीके से दिखा रहा हूँ, बाकी आपको इस तरीके से मैप समझना है, ये जो है यहाँ पे समझते हुए चलना है। पर कोई नहीं, आपको टॉपिक बिल्कुल आपके दिमाग में होना चाहिए, ये आपको समझना है। अब आप यहाँ पे ये समझ गए कि शीतयुद्ध क्या है, शीतयुद्ध वाली स्थिति किन के बीच में थी और उस स्थिति के बाद कैसा माहौल हो गया था, ये आप सब कुछ समझ गए हो। pahla vishwyudh समझ गए हो, doosra vishwyudh समझ चुके हो, ठीक है। आपने दो महाशक्तियों का उद्भव भी देख लिया और, और विश्व का दो हिस्सों में बंटना भी देख लिया। अब यहाँ पे एक क्वेश्चन और बन जाता है।
क्वेश्चन ये बनेगा कि मान लो यहाँ पे मैं बीच में से इसे दो हिस्सों में कर देता हूँ। इधर की जो दुनिया है वो soviyat sangh वाली है और इधर की जो दुनिया है वो america वाली है, ठीक है। तो soviyat sangh जो था इसने छोटे छोटे देशों को अपने ग्रुप में शामिल करना शुरू कर दिया। सेम कहानी america से भी है, america ने भी छोटे छोटे देशों को अपने ग्रुप में शामिल करना शुरू कर दिया, ठीक है। हालांकि दोनों महाशक्तियां हैं और दोनों ने छोटे छोटे देशों को अपने में शामिल किया है, लेकिन इससे छोटे देशों को क्या फ़ायदा है? महाशक्तियों का फ़ायदा तो आप समझोगे, मैं आपको आगे बताऊंगा, लेकिन छोटे देशों को क्या फ़ायदा है? क्या छोटे देशों को इन महाशक्तियों में जुड़ने में नुकसान है? क्या छोटे देशों को इन महाशक्तियों में जुड़ने से फ़ायदा है? तो ये समझिए, ये आपके पेपर में आया हुआ क्वेश्चन है, इसलिए मैंने मोस्ट इंपॉर्टेंट लिखा है, कई बार पूछा जाता है। तो देखिए शॉर्ट क्वेश्चन में आपसे पूछे जाएंगे ऐसे क्वेश्चन। तो जब महाशक्तियां छोटे देशों को अपने में शामिल करती थी तो उनका प्रभाव जो था वो बढ़ता जाता था। जिस महाशक्ति के पास जितने सारे देश होते थे उसका प्रभाव उतना ही ज़्यादा है, ठीक है, एक तरह से आप ये समझिए। तो देखिए ये छोटे देश आखिर महाशक्ति में शामिल क्यों हो जाते थे? कुछ तो कारण होंगे, कुछ तो इनको लालच दिया जाता होगा या कुछ तो होगा जिसके कारण ये इसमें शामिल होते होंगे। तो इसके पीछे चार कहानी, चार पॉइंट आपको याद रखने हैं। सबसे पहले देखो सुरक्षा का वायदा, ठीक है, सुरक्षा का वायदा यानी कि मान लो USA ने किसी देश को अपने में शामिल कर लिया है तो अब उसकी सुरक्षा की जिम्मेदारी भी किसने ले ली है? USA ने ले ली है। अगर उस पर कोई हमला करेगा, उसको कोई परेशान करेगा तो उसका बचाव कौन करने आएगा? USA करने आएगा। तो यानी कि इन देशों को जिस भी महाशक्ति में ये शामिल हो रहे थे उससे सुरक्षा का वादा मिल रहा था, चाहे वो america में चले जाएं चाहे वो soviyat sangh में चले जाएं, दोनों की तरफ से सुरक्षा का वादा मिलेगा। तो पहला पॉइंट बिल्कुल दिमाग में बैठ जाएगा। दूसरा देखो आर्थिक मदद। अब ये देखो महाशक्तियां जो थी वो केवल हथियारों में आगे थोड़ी ना थी, वो पैसों के मामले में, धन के मामले में, आर्थिक स्थिति के मामले में बहुत ही समृद्ध थे, बहुत ही अच्छी स्थिति में थे, इसीलिए वो दूसरे देशों को आर्थिक मदद भी कर पा रहे थे। छोटे छोटे देशों को अपने में शामिल करने के लिए आर्थिक मदद करते थे, आर्थिक मदद का लालच भी देते थे। तो ये दूसरा पॉइंट हो जाएगा। तीसरा सैन्य सहायता। अब यहाँ पे देखिए सैन्य सहायता वाला पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये जो सारा खेल था इसमें कहीं ना कहीं हमेशा युद्ध की आशंका थी। america डरा रहता था soviyat sangh से, soviyat sangh डरा रहता था america से, इसीलिए दोनों अपनी सेना, सैन्य टेक्नोलॉजी वगैरह को बढ़ाने में रखते थे। तो छोटे छोटे देशों से इनको काफ़ी लाभ भी हो जाते थे, ठीक है। तो छोटे देश से आ, ये जो छोटे देश जो महाशक्तियों में शामिल हो रहे हैं इनको सैन्य सहायता तो मिल रही है, लेकिन जो महाशक्तियाँ है इनको भी इनसे लाभ मिल रहा है। तो ये भी पॉइंट आपको यहाँ पे ध्यान में रखते हुए चलना है। हथियार, हथियार आपको पता है सबसे महत्वपूर्ण, सबसे अहम जिम्मेदारी निभाते हैं किसी देश की सुरक्षा में। कोई भी देश अगर अपने देश को ताकतवर बनाना चाहता है तो ये इस चीज़ पे भी डिपेंड करता है कि उसकी सैन्य टेक्नोलॉजी या फिर उसकी हथियार या फिर उसकी सेना कितनी मजबूत है। तो हथियार का सबसे महत्वपूर्ण रोल था, यानी महाशक्तियों में जो महाशक्ति के ग्रुप में जो शामिल हो गया, मान लो america ने बोला किसी एक्स नाम के देश को कि आजा मेरे में मेरे ग्रुप में शामिल हो जा, तो अब उसके बदले में america क्या देगा उसको? सुरक्षा का वादा।
आर्थिक मदद, सैन्य की सहायता, हथियारों को उसको प्रोवाइड करा देगा, ठीक है। तो ये आपका जो क्वेश्चन है इसका आंसर ये हो जाएगा और ये पॉइंट आपको बिल्कुल याद रख लेना है। अब यहाँ से मेरा एक क्वेश्चन है आपसे, आज की वीडियो का पहला क्वेश्चन, कि बर्लिन की दीवार जो थी, जो दुनिया को दो हिस्सों में बांट रही थी, एक तरफ पूर्वी खेमा दूसरी तरफ पश्चिमी खेमा, ये बर्लिन की दीवार कब बनाई गई थी? ठीक है, ध्यान से सुनिए, ये बर्लिन की दीवार कब बनाई गई थी? मैं गिराई गई नहीं पूछ रहा हूँ, मैं बनाई गई पूछ रहा हूँ, आपको मुझे इसका आंसर देना है, ठीक है। तो आ, इस वीडियो में इतना ही, Part1 हमारा हो चुका है और बिल्कुल बेसिक शीतयुद्ध से शुरू करा है और आराम से आपको सारे टॉपिक, तीन चार टॉपिक समझाए हैं। अगला जो वीडियो होगा उसमें क्यूबा मिसाइल संकट और आगे के सारे टॉपिक को धीरे धीरे करते हुए ले चलेंगे और एक एक पॉइंट मैं आपको बिल्कुल डीपली डिस्कस करते हुए चलूंगा ताकि आपको अच्छे से समझ में आए। और ये जो वीडियो होगी कंप्लीटली आपके New Syllabus के अकॉर्डिंग होगी, सी बी एस ई जो भी आपका है। और एक चीज़ यहाँ पे आपको ये भी ध्यान रखना है कि जो पहला चैप्टर है आपका शीतयुद्ध का दौर, ये जो Cold war era पढ़ रहे हैं, इसमें कोई बहुत भयंकर आपका कोई बदलाव नहीं है। बुक में जैसा दिया है बिल्कुल वैसा का वैसा आप पढ़ सकते हो, बिल्कुल वही चीज़ें हैं। जो बदलाव शुरू होते हैं ना आपके, वो चैप्टर नंबर दो से शुरू होते हैं, ठीक है। तो आगे जो चैप्टर नंबर दो पे आएंगे तो बिल्कुल आपको न्यू टॉपिक आपको वहाँ पे देखने को मिलेंगे। अब यहीं पे आप, मैं आपको बता दूं कि वीडियो को प्लीज़ आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें। अगर आप जितनी ज़्यादा शेयर करेंगे ना, हम उतनी जल्दी आपका कोर्स खत्म करेंगे। अगर आप मैक्सिमम शेयर करते हो तो केवल तीस दिन में आपकी दोनों बुकें खत्म करा सकते हैं, तीस से चालीस दिन के अंदर, ठीक है। लेकिन अगर आप आराम आराम से शेयर करोगे तो फिर हम आराम आराम से आपको कराते रहेंगे।